जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, राजू UPP job पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। यूपी पुलिस कांस्टेबल 60,244 पद परीक्षा रद्द। जी हाँ, दोबारा होगा एग्जाम 6 महीने के भीतर। सीएम साहब ने खुद लिया ये फैसला और खुद उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए बताया है कि परीक्षा फिर से होगी 6 महीने के भीतर। परीक्षा जो कराई गई थी वो कैंसिल कर रहे हैं, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होगा और जिन्होंने ये परीक्षा लीक की है उनके खिलाफ कठोरतम कार्रवाई होगी। दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी। और एक चीज मैं आपको बता दूं यहाँ से ना, अगर यहाँ से आप लोग सिलेक्शन नहीं पाए और यहाँ से पढ़ना स्टार्ट नहीं किया ना, तो सबसे निकम्मी औलाद आप लोग कहलाओगे। जो गलतियां अभी करके आए हो ना, आप लोग भी जान रहे हो कि कितना स्कोर आप लोग करके आए हो। अगर बहन भाइयों को छोड़ दे जो अच्छा स्कोर करके आए नहीं, वरना आप लोग खुद जान रहे हो कि आप लोग कितना घटिया स्कोर करके आए हो, टाइम भी नहीं मैनेज कर पाए वहां पर अच्छे से। अगर आप 6 महीने के अंदर आपने तैयारी नहीं की, 6 महीने के अंदर एग्जाम होगा, ऐसा नहीं कि मैक्सिमम 6 महीने आपको मिल जाएगा। हो सकता है 3 महीने बाद आपका एग्जाम हो या सकता है 2 महीने बाद एग्जाम हो, लेकिन अभी बीच में चुनाव है, इसलिए कह सकते हो कि 2, 2.5, 3 महीने का अभी आपको समय मिल जाएगा, यानी एग्जाम आपका जून में जा सकता है, ठीक है ना, चुनाव के बाद। लेकिन आपको तैयार रहना पड़ेगा, आज से ही आपको फिर से मेहनत जारी करनी पड़ेगी। भाई देखो सीधी सी बात है, एक बोझ तो था दिल में, बोझ 4-5 दिन से हम लेके जो घूम रहे थे ना, ना तो जाहिर कर पा रहे थे ना आपको सामने खुल के बता पा रहे थे कि यार कितना बुरा लग रहा है आप लोगों के लिए। थोड़ा सा बोल देते थे क्या ही मतलब उस चीज का है ना, लेकिन अब आपके पास मौका है। परीक्षा सबको रद्द की गई है, सभी की रद्द की गई है, 1-2 शिफ्ट की नहीं, सभी की रद्द। मैं बार बार यही बोल रहा था कि सभी की रद्द होगी भाई, बहुत चांस है कि सभी की रद्द होगी। 1-2 शिफ्ट को गोली मारो, हो सकता है परीक्षा का मेथड भी बदला जाए, हाइब्रिड मोड की प्रणाली लाई जाए, क्योंकि अब नई योजना बनेगी, मैं आपको पहले ही बता दूं। अभी हो सकता है फिर ऑफलाइन हो, कह नहीं सकते, लेकिन हो सकता है हाइब्रिड मोड की चर्चा चली थी, आप लोगों को सभी पता है। अगर ऐसा होता है तो बहुत अच्छी बात होगी, ठीक है। अगर ऑफलाइन भी होगी तो अच्छे ढंग से निपट जाए परीक्षा, बस यही हम लोग चाहेंगे। अभी आप लोगों की मेहनत की बारी है, यहाँ से आप जितनी अच्छी मेहनत कर लोगे आप लोग सिलेक्शन पा जाओगे। अभी आप लोग इसको बेकार करके आए हो ना, अभी ये दोहरा के मत आना, दोहरा के आओगे तो फिर आप लोग फिर ऐसे परेशान रहोगे। पेपर लीक तो दोस्तों अब एक बार हो चुका है, अब शायद इतनी ज्यादा, इतनी बड़ी व्यवस्था, इतनी अच्छी व्यवस्था के बाद पेपर लीक होना, दोबारा एग्जाम करवाना, आप लोग जान नहीं रहे हो कितनी बड़ी बात हो जाती है। अब दोबारा परीक्षा करवाई जाए, आप लोग को लग रहा है कि पेपर लीक फिर से होने की संभावना है। हाँ मैं कह रहा हूँ कहीं ना कहीं से ऐसे कृत्य आ जाते हैं आपके सामने, फिर ऐसी चीजें देखने को मिल सकती है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस बार ना इतना शासन कठोरतम कार्रवाई करेगा जिसका कोई सही जवाब भी नहीं होगा, क्योंकि बार बार तो परीक्षा एक चीज की कराई नहीं जा सकती है। अभी एक बार तो निरस्त कर दी है, तो सोचो पहले जिसने निरस्त की है, सीएम साहब जिन्होंने खुद निरस्त किए, तो उनको इस समय क्या फील हो रहा होगा, कितना गुस्सा आ रहा होगा कि यार हमको दोबारा फिर से करवानी इस चीज की परीक्षा, एक बार हम क्यों नहीं कर पाए। एक कहीं ना कहीं ये चीज लग भी जाती है आपके ऊपर आरोप कि यार आपकी उसमें अंदर और ऐसे काम हुए हैं, यानी पेपर लीक हुआ है, तो ये भी चीज एक बहुत बड़ी हो जाती है ना, और ये कहीं ना कहीं बहुत गलत है। तो पेपर लीक करने वालों को तो मैं पहले भाई साहब बता दूं, अब की बार हिंट दे दूं, फिर से परीक्षा होने वाली है, दोबारा मत आना बीच में। काहे बच्चों का भविष्य बर्बाद करते हो। और बच्चे भी कुछ ऐसे हैं जो ना मेहनत, आज से मेहनत नहीं करेंगे, फिर लगाएंगे 3 4 5 6 महीने बाद जुगाड़ की परीक्षा में फिर नकल मिल जाए। अरे सालों पढ़ लो ना, टाइम अब तो अच्छा खासा मिल रहा है आप लोगों के लिए, यहाँ से पढ़ लो ना अच्छे से, सबको तो इक्वल टाइम मिल रहा है, आराम से पढ़ो, मेहनत से एग्जाम निकालो। काहे लगाते हो जुगाड़? अगर आप ही लोग नहीं लगाओगे जुगाड़ तो शायद परीक्षा लीक छोड़ो, परीक्षा एक भी बंदा ऐसा ना हो जो नकल करे जाके अंदर। जब आप मांगोगे नहीं, आप लीक करवाओगे नहीं, आप पैसे नहीं दोगे तो कहां से साल भर क्या फ्री में आपको करवाएगा, एग्जाम दिलवाएगा? आप मेहनत करो सब लोग, ठीक है ना, मेहनत के भरोसे जाओ। इस बार ऐसे व्यक्ति बिल्कुल ना जाना जो सिर्फ नकल के भरोसे जाएं, ठीक है ना। फिर ना तो ये चीजें सामने आएंगी और इस बार ऐसी कार्रवाई होगी बच्चों के भी ऊपर जिसका कोई जवाब नहीं। तो यहाँ से मेहनत अच्छे से कर लेना। लेकिन दोस्तों इन सब चीजों को बात में छोड़ते और री एग्जाम की तैयारी में लग जाओ। अच्छी से स्ट्रेटजी फिर से हम लोग फिर से बनाएंगे। और जो अब तक आपको 1-1.5 साल से साथ दे रहे थे भाई साहब, जो जो चीजें मारे जो भी देखो, सीधी इस बात मैं कह रहा भाई, बहुत सी चीजें होती है रूल एंड रेगुलेशन के अंदर ही रह के हमको बोलनी पड़ती है। जो अभी मैं सुबह वीडियो भी बनाया, मैं आपको बताया भी, बहुत सारी चीजें, मेरा भी मन हो रहा था इको गार्डन में आऊं, आप लोगों से बात करूं, लेकिन मैं नहीं आ सकता। अभी मैंने पिछली वीडियो में बोला है क्योंकि रूल एंड रेगुलेशन खिलाफ ये है और उसके खिलाफ हम जा नहीं सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा फैसला साहब ने लिया ना, जिसकी हम भी तारीफ कर रहे हैं भाई। ये होना भी बहुत जरूरी था। हम यही सोच रहे थे कब फैसला आएगा, आज आएगा, आज शाम तक आएगा, कल आएगा, ये 2-4 दिनों के अंदर आएगा, कब आएगा फैसला, बस यही देखना बाकी था। कल शाम तक सबूत मांगे गए थे, सबूत आप सभी ने दिए, सबूत आपके साक्ष्य पक्के हैं, वो तो मैं पहले भी बोल रहा था कि साक्ष्य तो जी आपके पक्के हैं। अभी बस यही देखना कि फैसला उस पर कब लिया जा रहा है और फैसला क्या लिया जा रहा है। फैसला यही लिया गया, सबका री एग्जाम होगा जी, दोबारा होगा री एग्जाम, सभी को परीक्षा दोबारा देनी पड़ेगी। अच्छा भी है आपके पास, देखो बहुत सारे बहन भाई अच्छा स्कोर करके आए, I respect करता हूँ सभी लोगों की जो जो अच्छा स्कोर करके आए हैं। लेकिन आप लोग खुद सोचो, पेपर लीक हुआ है और अगर 1 लाख छोड़ो 60,000 बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने पेपर लीक, जिनको आंसर की मिल गई थी वो करके आए ना। आप मेहनत से 120-25 क्वेश्चन कराए, लेकिन वो 150 में से 150 क्वेश्चन कराया तो आपका स्कोर कोई मायने नहीं रखता ना उसके सामने। इसलिए री एग्जाम होना जरूरी था। तो आप लोग कोई भी गलत मत समझना कि आप बहुत अच्छा स्कोर कराए, आप मेहनत करो, इससे भी अच्छा स्कोर करके आओ दोबारा में, ठीक है ना। तो आप लोग इस चीज को लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होना कि हम लोग एक बार अच्छा स्कोर करके आ चुके हैं, अब दोबारा क्या होगा हमारा। भाई आप दोबारा बहुत अच्छा स्कोर करके आओगे। जो बच्चे बेचारे पढ़ने वाले थे वो किसी ना किसी कारणवश पहली बार अटेम्प्ट था, तो वो भी लोग सीख गए होंगे कि कैसे अटेम्प्ट एग्जाम किया जाता है। जो पढ़ने वाले ना, जो डिजर्व करते हैं, अब फाइट अच्छी होने वाली, मैं आपको बता दूं, अब फाइट बहुत अच्छी होने वाली है। अब देखने वाला है कि एग्जाम लेवल क्या रहने वाला है। सब चीज A to Z, सब चीज पे मैं वीडियो फिर बनाऊंगा, strategy, number, safe score, A to Z सब चीजें फिर बताऊंगा। जो अभी तक बताई आप लोग भी जान रहे हो, A to Z चीजें सटीक बैठी हैं और फिर चीजें सटीक बैठाऊंगा, टेंशन ना लेना, ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लेना। आप लोग के साथ हूं तो टेंशन मत लो, ठीक है ना। हालांकि कुछ चीजों में साथ नहीं रह सकता हूँ, वो चीज आप भी बहुत अच्छे से समझ रहे हो, जैसे कि इन चीजों में पेपर लीक पे ज्यादा खुल के नहीं बोल सकते हम लोग, ठीक है। मैं क्या, बहुत से बहन भाई हैं जो हमारे जैसे हैं वो नहीं बोल पाएंगे, ठीक है।
फिलहाल दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, जय हिंद। जश्न बनाओ थोड़ा सा और अभी एक आध घंटा माहौल बना लो अच्छा सा, फिर उसके बाद पढ़ाई पे लग जाओ एग्जाम की तैयारी पे, ठीक है। मिलते हैं, thank you, जय हिंद।